रामलीला मैदान और आगरा फोर्ट का सौंदर्यीकरण एवं संरक्षण को लेकर कलेक्ट्रेट स्थित सभागार में कार्य योजना पर विचार विमर्श किया गया। आपको बता दें, सौंदर्यीकरण को लेकर जल्द ही गठित कमेटी शासन को प्रस्ताव भेज देगी।
अपर जिलाधिकारी नगर अनूप कुमार की अध्यक्षता में कलेक्ट्रेट सभागार में शासन के निर्देशानुसार सार्वजनिक रामलीला मैदान का सुंदरीकरण तथा संरक्षण की कार्य योजना पर विचार करने को बैठक संपन्न हुई। बैठक में शासन स्तर से जनपद के सबसे प्राचीन रामलीला मैदान को चिन्हित करते हुए रामलीला समिति के सुझाव सलाह से जिलाधिकारी के माध्यम से सुसंगत प्रस्ताव शीघ्र उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए। बैठक में आगरा के प्राचीन रामलीला मैदान, आगरा फोर्ट के संरक्षण तथा सुंदरीकरण को विचार किया गया। सार्वजनिक रामलीला मैदान का सुदृढ़ीकरण तथा संरक्षण को राजस्व अभिलेखों के आधार पर मैदान का चिन्हीकरण कर परंपराओं और मान्यताओं के आधार पर लगभग छह से आठ फीट ऊंचाई की चार दीवारी का निर्माण कराए जाने तथा चार दीवारी पर दोनों ओर रामायण से संबंधित म्यूरल बनाए जाने पर सहमति बनी, जिससे पूरा परिसर एक कलात्मक रामायण परिसर के रूप में विकसित किया जा सके। रामलीला मैदान में भव्य प्रवेश द्वार बनाए जाने तथा प्रवेश द्वारों के नामकरण अयोध्या, चित्रकूट, मिथिला, जनकपुर, पंचवटी आदि रखने तथा प्रवेश द्वारों की डिजाइन नाम के अनुरूप बनाए जाने का प्रस्ताव बैठक में रखा गया। बैठक में रामलीला कमेटी के अध्यक्ष व विधायक पुरुषोत्तम खंडेलवाल ने रामलीला पर छोटे छोटे मंच, अयोध्या, लंका, चित्रकूट आदि बनाए जाने, रामलीला मैदान में कलाकारों आदि के लिए ग्रीन रूम, स्टोर रूम तथा शौचालय आदि की व्यवस्था करने, पेयजल एवं विद्युत आपूर्ति हेतु ट्रांसफार्मर की व्यवस्था भी किए जाने का प्रस्ताव रखा। बैठक में प्रस्ताव के आमंत्रण, परीक्षण तथा शासन को प्रस्ताव प्रेषित किए जाने के लिए एक समिति प्रस्तावित की गई। उक्त समिति रामलीला मैदान आगरा फोर्ट का भौतिक निरीक्षण कर सुसंगत प्रस्ताव तैयार कर शीघ्र शासन को प्रेषित किए जाने का कार्य करेगी। SeaNews के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।